Movie Durgamati हो चुकी है Amazon prime पर रिलीज। ऐसे में भूमि पेडनेकर, अरशद वारसी स्टारर ये मूवी को कैसे मिल रहे हैं रिव्यूज और कैसी रही मूवी बताते हैं आपको इस वीडियो में। Hello, this is Lisa Gangwani और यहाँ पर durgamati जो है रिलीज हो चुकी है। हम आपको बता दें Durgamati is a readaptation of movie Bhaagamathie from south cinema, यानी कि साउथ सिनेमा में ये मूवी ऑलरेडी रिलीज हो चुकी है। इसका जो ओरिजिनल वर्जन है जिसका नाम था भागामती, वो, अ, थी durgamati की ओरिजिनल मूवी जिसको रीअडेप्ट करके बनाई गई है बॉलीवुड की durgamati। तो ऐसे में सबसे पहले तो हम आपको बता दें भागामती में कौन नजर आई थी, तो अनुष्का शेट्टी नजर आई थी, जिनको आपने बाहुबली में देवसेना के किरदार में भी देखा होगा। वही अनुष्का शेट्टी भागामती में मेन, अ, लीड रोल में नजर आई थी। तो वहीं durgamati के लीड रोल में नजर आ रही हैं भूमि पेडनेकर और साथ में इनके नजर आ रहे हैं अरशद वारसी भी इस मूवी में। अब हम आपको थोड़ी परफॉर्मेंसेस पर अगर चर्चा करें तो यहाँ पर जो है अगर आप ओरिजिनल मूवी को देखेंगे तो वो मूवी बहुत पावरफुल थी और कहीं ना कहीं उस मूवी को एकदम कॉपी पेस्ट करके बना दिया गया है बॉलीवुड मूवी में। कुछ भी अलग से एंगल्स नहीं डाले गए हैं, कुछ भी रिक्रिएट नहीं किया गया है। इट, uh, द और, uh, the Bollywood movie which is a readaptation of South cinema movie Bhaagamathie looks exactly a copy of Bhaagamathie. और ऐसे में कहीं ना कहीं क्रिएटिव ग्राउंड्स पर durgamati पीछे छूट जाती है भागामती से, क्योंकि कुछ भी क्रिएटिव नहीं किया गया है, एज इट इज कॉपी कर दिया गया है। तो वहीं परफॉर्मेंसेस की बात करें तो अगेन जब कोई मूवी रिक्रिएट होती है तो परफॉर्मेंसेस कंपैरिजंस तो आ ही जाते हैं। ऐसे में durgamati में भूमि पेडनेकर की परफॉर्मेंस नो डाउट पावरफुल है, but she couldn't beat Anushka Shetty and there is no doubt about it कि अनुष्का शेट्टी की परफॉर्मेंस को बीट नहीं कर पाई है भूमि पेडनेकर। उन्होंने अपनी जगह पे काफी कोशिश की है, बहुत परफॉर्मेंस, अ, बहुत पावरफुल परफॉर्मेंस देखी है। लेकिन अगर आपने, अ, यहाँ पर भागामती देखी हुई है, अनुष्का शेट्टी की परफॉर्मेंस देखी हुई है, तो यहाँ पर भूमि पेडनेकर उनको बीट करने में हो जा रही हैं फेल। तो वहीं अरशद वारसी की बात करें तो Arshad Warsi is one powerful performer जिनको आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं मूवी में। Arshad Warsi is worth all the praises in the movie. उन्होंने इतना अच्छे से अपना रोल निभाया है, उनकी तारीफ करना तो बनता है यहाँ पे, भली रीअडेप्टेशन है जो भी है, लेकिन Arshad Warsi is shining all throughout the movie. वहीं पे भूमि पेडनेकर इतना ज्यादा, अ, एक्सपेक्टेशंस को पूरा नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि भागामती से अनुष्का शेट्टी ने एक अलग ही स्टैंडर्ड पुट ऑन कर दिया है। तो वहीं बात करें इस पूरी मूवी का ग्रैंडर तो अच्छा लग रहा है, देखने में मजा आ रहा है, लेकिन अगर आपने भागामती देखी है तो again this is the same thing कि आपको durgamati उतना शायद पसंद ना आए। तो इस मूवी को I will give 2.5 stars out of 5। साथ ही हम आपसे यही कहेंगे कि अगर आपने भागामती नहीं देखी है तो सीधे durgamati देखिए, तो वन टाइम वॉच आपको जरूर देखने लायक लगेगी ये। लेकिन अगर आपने भागामती देखी है तो शायद आपको durgamati उतनी पसंद ना आए। आपने अगर देख लिया durgamati तो जल्दी से आ जाइए, मैं कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए कैसी लगी आपको हमारी, अ, अ, ये जो durgamati movie है ये कैसी लगी, साथ ही हमारा रिव्यू कैसा लगा ये भी जरूर लिखकर बताइएगा। साथ ही मैं चैनल देखते रहिए क्योंकि ऐसी खबरें, ऐसे रिव्यूज हम आप तक हमेशा पहुंचाते रहेंगे।